Hello magical minds, welcome to Educogravity study channel. Magical minds, आज हम इंडियन इकोनॉमी के sixth five year plan साथ ही साथ रोलिंग प्लान को समझेंगे। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन में देखेंगे कि जो sixth five year plan है वो कब से कब तक रहा और रोलिंग प्लान कब से कब तक रहा। The Janata government ended the fifth five year plan one year earlier to its term. देखिए, जो जनता गवर्नमेंट उस टाइम फॉर्म हुई थी, जो सेंटर में आई थी पावर में, उसने जो फाइव ईयर प्लान था पाँच साल का, वो एक साल पहले ही उसे ख़त्म कर दिया था, ठीक। और उसकी जगह पे दो साल के लिए एक नया प्लान लाया 1978 से लेके 1980 तक, उसको कहा गया रोलिंग प्लान। फिर ये रोलिंग प्लान, फिर इसके बाद इलेक्शन हुए, जो जनरल इलेक्शन हुए उसमें फिर कांग्रेस की जो गवर्नमेंट थी वो वो सेंटर में आई थी, तो उसने इस रोलिंग प्लान को कैंसिल करके फिर sixth five year plan enforce किया, जिसका टाइमिंग था फर्स्ट अप्रैल 1980 से 1985 थर्टी फर्स्ट मार्च तक। तो यही इसके टाइम को कहा जाता है। रोलिंग प्लान सिर्फ दो साल के लिए था, जो कि जनता गवर्नमेंट ने बनाया था, और उसके बाद जो आया प्लान वो sixth five year plan में कंसिडर होता है। ठीक है, अब देखिए फाइव ईयर प्लान बनाने का क्या मकसद होता है किसी भी सेंट्रल गवर्नमेंट का, कि जो ग्रोथ रेट है वो हाई रहे, जिसकी वजह से जो लिविंग स्टैंडर्ड है रेसिडेंट्स ऑफ द कंट्री उनका इम्प्रूव हो, लिविंग स्टैंडर्ड, इकोनॉमिकली स्टेबिलिटी हो, जिससे प्रॉस्पेरिटी और सेल्फ रिलायंट इकॉनमी बन सके। ठीक, और चलिए फिर उसके बाद आता है हमारा, हम बात करते हैं किसने सबसे पहले फाइव ईयर प्लान लाया था। तो ये जोसेफ स्टालिन जो थे रशिया के, 1928 में ये उनका ही पॉलिसी रहा है फाइव ईयर प्लान का, तो उसी से इंडिया ने उसे अडॉप्ट किया है। इसमें क्या होता है, जो जो स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट होती है उसके पास सेंट्रलाइज्ड और इंटीग्रेटेड नेशनल इकोनॉमिक प्रोग्राम बनाने की ताकत होती है। इसी को फाइव ईयर प्लान में कंसिडर किया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्या-क्या objectives रहे हैं। देखिए, objectives पे जाने से पहले सिक्स्थ फाइव ईयर जो प्लान था, इसका मेन जो बिगनिंग था वो इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन जिसे हम कहते हैं, वो भी इस, इसमें इसकी शुरुआत हो चुकी थी। फिर इसके बाद हुआ था, इसमें प्राइस कंट्रोल जो था चीज़ों का एलिमिनेट कर दिया गया। एंड एक ये प्रॉब्लम हुआ कि जिसकी वजह से जो राशन दुकानें थी वो बंद हो गई और जिसकी वजह से फूड प्राइजेस थे वो इंक्रीज हो गया और जो कॉस्ट ऑफ लिविंग था वो भी इंक्रीज हो गया था। तो ये आम जनता के लिए टफ हो गया था सर्वाइव करना, और जो इन्फ्लेशन था वो काफ़ी तेज़ी से भी बढ़ रहा था। सो, इसको हम नेहरूवियन सोशलिज्म का एंड भी कह सकते हैं इस प्लान को।
साथ ही साथ अब हम इसके objectives को स्टार्ट करते हैं। देखिए, इसका जो मेन objectives था उसमें क्या हुआ था कि national the National Bank for Agriculture and Rural Development establish किया गया था 12 जुलाई 1982 को। इस बैंक का मेन काम ये था कि जो भी हमारे एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, रूरल एग्रीकल्चर मतलब कृषि और रूरल डेवलपमेंट जो इंडिया का ग्रामीण क्षेत्र है उसको डेवलपमेंट करने के लिए जो फाइनेंस है वो इस बैंक को, इस बैंक की जिम्मेदारी थी कि उसके फाइनेंस को ये पूरा करे। तो जिसकी शुरुआत की गई थी 12 अप्रैल 1982 1982 से। इसको इसको स्थापित करने के लिए जो रिकमेंडेशन दिए थे, गए थे उन्हों उनका नाम था शिवरमन कमेटी। उस शिवरमन कमेटी के कहने पे ही हमने the National Bank for Agriculture and Rural Development की स्थापना की थी। चलिए दूसरा ऑब्जेक्टिव देखते हैं। दूसरा ऑब्जेक्टिव ये रहा है कि इंश्योर करना कि जो हमारा स्टेट का इकोनॉमिक डेवलपमेंट है उसमें जो ग्रोथ हो रहा है वो सही हो रहा है कि नहीं, ठीक। और फिर सेकेंड हमारा efficient utilization of resources and increase the production, और जो भी प्रोडक्शन थे उसको बढ़ाना था और जो हमारे रिसोर्सेज थे उनको सही तरीके से उपयोग में लाना था। फिर उसके बाद थर्ड था कि मॉडर्नाइजेशन, और मॉडर्नाइजेशन करना था मशीन्स का, टेक्नोलॉजी में सब सेल्फ सफिशिएंसी हमें होना था, मतलब किसी दूसरे पे ना डिपेंड करना पड़े। साइंस टेक्नोलॉजी को प्रमोट करना था, मशीन मॉडर्नाइजेशन पे फोकस करना था। फिर इसके बाद था कि जो पॉवर्टी और अनएम्प्लॉयमेंट की जो समस्या है इसको कंट्रोल किया जा सके। तो इससे रिलेटेड जो भी सेंटर का था वो राज्यों को हेल्प करी थी कि सब अपने राज्यों में ऐसे पॉलिसीज लाएं जिसकी वजह से जो पॉवर्टी है वो साथ ही साथ जो बेरोजगारी की समस्या है वो कम हो सके। फिर उसके बाद सिक्स था कि rapid development of domestic resources of energy, जैसे कि हमारा हो गया टाइडल एनर्जी, सोलर एनर्जी, इन सबको हमें ऐसा डेवलप करना चाहिए था कि जो हमारे डोमेस्टिक घरेलू रिसोर्सेज हैं उनको सही तरीके से उनका विकास हो सके और वो सब वर्ग के लोगों के पास पहुँच सके। फिर था कि क्वालिटेटिव इम्प्रूवमेंट, लिविंग स्टैंडर्ड की जो क्वालिटी है उसे इम्प्रूव किया जाए by means of minimum need programme के तहत। फिर उसके बाद था जो पब्लिक पॉलिसीज थी उसको और ज़्यादा मॉडिफाई किया जाए, सरल बनाया जाए कि आम जनता उसे आसानी से समझ सके और उनके लिए वो अच्छा हो सके और उसको वो समझ के अपने जीवन में उसकी सहायता से अपने लिविंग स्टैंडर्ड को सही कर सके।
फिर था कि मिनिमाइज करना रीजनल, जो भी रीजनल डिस्पैरिटीज़ थी जिसकी वजह से कुछ राज्यों में लड़ाई झगड़े हुआ करते थे, उसको कम करना, उसे मतलब ना के बराबर ही हो ऐसा करना। फिर ग्रोथ और टेक्नोलॉजी में प्रोग्रेस करना, और जो भी ग्रोथ और जो भी टेक्नोलॉजिकल लेवल पे इंडिया में प्रोग्रेस हो रहे थे वो सब सारे राज्यों को ऐसा बनाया गया था कि वो सारे राज्य उस पर मिलके काम कर सके। फिर था कि जो पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, ये जो आबादी बढ़ रही थी उसको कंट्रोल करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने बहुत सारे प्रोग्राम चलाए थे। तो इसमें कि ये हुआ था कि जो स्टेट थे वहाँ की, जो जिन स्टेट की संख्या लिटरेसी की ज़्यादा थी, जो समझदार थे, उन्होंने तो इसे अडॉप्ट कर लिया था, लेकिन जहाँ पे इलिटरेसी थी, जहाँ पे आबादी कम पढ़ी लिखी थी, उन्हों उनको अपना इस चीज़ को अपनाने में थोड़ी दिक्कत हो रही थी, उन लोग इस चीज़ को ज़्यादा सीरियस नहीं लेते थे। तो एक ये मोटो था कि एक ये ऑब्जेक्टिव था कि हाँ, जो कम पढ़े लिखे राज्य के लोग हैं उन्हें, उनके तक ये पॉलिसी पहुँचे कि जो पॉपुलेशन है अधिक जो हो जाती है राज्य में वो सही नहीं होती, तो इसको उन लोग कंट्रोल करें। इसके लिए भारत सरकार ने बहुत सारे प्रोग्राम चलाए थे जिसको न्यूज़ के ज़रिए, रेडियो पर का उसके उससे रिलेटेड एड्स बनाए जाते थे, टीवी पे दिखाए जाते थे, इन सारी चीज़ों को लेकर कि पॉपुलेशन जो है वो कंट्रोल में हो सके। To provide protection and improvement in ecological and environment asset, जो भी हमारा इकोलॉजिकल और इन्वायरमेंट एसेट्स है, जैसे कि इसी टाइम एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट आया था, फिर साथ ही साथ बहुत सारी ऐसी चीज़ें आई थी, पॉलिसीज़ आई थी जो हमारे इन्वायरमेंट के लिए सही हो। हमें साथ ही साथ डेवलपमेंट के साथ ये भी देखना था कि हमारे इन्वायरमेंट को ऐसा नुकसान ना हो जो आगे जाके हमारे लिए कुछ ज़्यादा नेगेटिव बन जाए। तो हमें अपने स्टेट की इकोनॉमिक डेवलपमेंट के साथ हमें अपने इन्वायरमेंट को भी स्वच्छ और अच्छा रखना था और इसी को साथ लेके चलना था। जो भी हमारे शॉर्ट और लॉन्ग टर्म टारगेट्स थे उनके बीच में कोऑर्डिनेशन बना के चलना था, एक ये था हमारा। फिर उसके बाद हम बात करेंगे कि देखना था कि जो हमारे कंट्री का पॉलिसी है, जो पॉलिसी बनाया जा रहा है, उसको सरकार ये चाहती थी कि उसमें सारे वर्ग के लोगों का पार्टिसिपेशन हो सके। फिर उसके बाद था कि सुटेबल एजुकेशन होना चाहिए, शिक्षा व्यवस्था ऐसी होनी चाहिए कि हर सिटीज़न को वो सही जगह पे मिले, सही टाइम पे प्रोवाइड कराया जाए। कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन सिस्टम होना चाहिए, इंस्टीट्यूशनल स्ट्रेटजीज, ये सारी चीज़ें।
फिर उसके बाद हम बात करेंगे नोट्स की। देखिए नोट्स में क्या था, ये तो objectives थे और उसके रिजल्ट को हम देख लेते हैं। तो जो हमारा sixth five year plan जो था वो कुछ हद तक कुछ पॉजिटिविटी में देखने को मिलता है। जैसे कि हमारा टारगेट था 5.2 का ग्रोथ रेट, लेकिन एक्चुअल जो ग्रोथ रेट था वो 5.7 हुआ था। फूड ग्रेन जो था वो उसका भी जो क्वांटिटी थी 154 मिलियन टन्स थी, ये भी एक रिकॉर्ड तोड़ अच्छा था इंडियन इकॉनमी के लिए। साथ ही साथ इंडस्ट्रियल जो ग्रोथ रेट था वो 7% हुआ था और इंडस्ट्रियल के लिए 5.5 ग्रोथ रेट रखा गया था, लेकिन ये उससे 2% ज़्यादा ही हमें ग्रोथ रेट इंडस्ट्रियल एरिया में देखने को मिलता था। फिर उसके बाद जो पर कैपिटा इनकम थी देश के सिटीजन्स की वो बढ़ी 3.1 हो पर एनम हो गया था। तो ये कुछ पॉजिटिविटी भी थी। देखिए जहाँ पे पॉजिटिविटी होता है वहाँ पे नेगेटिविटी भी, भी होती है, तो इसमें कुछ हमें ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि हमेशा चीज़ें नेगेटिविटी में ही जाएंगी। होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। इसमें कुछ ज़्यादा नहीं था। फर्स्ट से लेके जितने भी इकोनॉमिकल हमारे स्टेट के जो प्लान्स होते हैं उनका मेन मोटो यही होता है कि इकोनॉमिकली डेवलपमेंट होना चाहिए, ग्रोथ रेट बढ़ना चाहिए, इंडस्ट्री पे फोकस होता है, जो हमारा एग्रीकल्चर है उस पर फोकस होता है। अब साथ ही साथ टेक्नोलॉजी आ गई है, अब बहुत सारी चीज़ें इसमें ऐड भी हो गई हैं। तो जैसे जैसे अब सेवन्थ five year plan में कुछ और ऐड होंगे। तो ये तो रहा हमारा sixth five year plan, उससे रिलेटेड उसके कुछ लिमिटेड objectives और उसके जो आपके रिजल्ट्स हुए थे वो सारी चीज़। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you very much.